हलो नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का डेली डोज बॉक्स के इस सांदार एपिसोड में दोस्तो मैं लेके चलता हूँ आपको अजब तथ्यों की गजब दुनिया में बने रहिए मेरे साथ इस चैनल पे और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्रा आज मैं बात करूँगा पृत्वी पर मौजूद समुद्रों के बारे में दोस्तो समुद्रों का जन्म कैसे हुआ कहां से उनमें इतना पानी आया और उनमें रहिस्मय जीबन दोस्तो वैसे तो मनुष्य ब्रह्मान में काफी दूर तक पहुँच गया है लेकिन पृत्वी पर मौजूल समुद्रों में जो रहस्य हैं उनसे अभी तक अन्जान है दोस्तों बैज्ञानकों का अन्वा दरसल प्रत्वी के विसालकाए घड़े पानी से कैसे बर गए यह अन्वान लगाना भी मुश्किल है दोस्तों जब प्रत्वी का जन्व हुआ तब यह एक आपका गोला हुआ करती थी और कालांतर में समय बीड़ा गया धीरे धीरे प्रत्वी थंडी होने लगी और जब प्रत्वी थंडी हुई तो गैस के बादली बने Meu दोस्तों बादलों के थंडे होने पर यह भारी हो जाते हैं यह तो आपको पताई होगा और जब यह भारी हुए то दोस्तों मुश्लाधार बारिस होने की बज़े से ए प्रकिया लाखों वर्सों तक चली और इसी बज़े से वरतमान में जो समुड्र हमें देखते हैं उनका जन्व हुआ दोस्तों समुद्र दनिया का सबसे बड़ा तथा इस्थाई पार इस्थितिक तंत्र है यानि इको सिस्टम है दोस्तों समुद्री जीवन धर्ती की अपेक्षा विचित्र और रहस्यों से भरा है जहां एक और विशाल का वेल है और दूसरी और आखों से दिखाई न देने वाले लाखों समुद्री जीव आपक पैदा होती है उन्हें बेंथर्स कहा जाता है महासागर में मौजूद सबसे छोटी जीव की बात करें तो उसे प्लैंक 10 कहा जाता है दोस्तों समुद्री जीवन काफी अचरचों से भरा हुआ है समुद्र में जहां एक और खनिज हैं और दूसरी और अथा पानी दोस्तों समुद्र में जीव जनतों की दो लाख से अधिक प्रजातिया निवास करती हैं और बैक्टीरिया की 35,000 प्रजातिया तथा वाइरस की 50,000 प्रजातिया हैं दोस्तों एक कोशकी पौदों की 1,5 लाख प्रजातिया अभी हाल ही में खोजी गई हैं दूसरे शब्दों में हम ये कहें कि मानव जो है अभी समुद्री जीवन में नहीं पहुँच पाया है और समुद्र के रहस्यों से काफी अंजान हैं दोस्तों समुद्र में हजारों तरीके के पेड़ पौधे पाये जाते हैं जो तैरते भी हैं और जमीन में भी हैं दोस्तों समुद्री जीवन से ज समुद्धी रहसों से भरी यह यात्रा कैसी लगी आपको कमेंट करके ज़रूर बताईए और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजिए क्योंकि इस चैनल पर ऐसी ही आपको यात्राइद देखने को मिलती रहेंगी मिलूँगा अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ अब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा